नमस्कार, दैनिक जागरण के समाचार पोर्टल पर जस्ट कुछ मिनट पहले खबर प्रकाशित हुई है कि यूपी बोर्ड परीक्षा पर निर्णय अभी नहीं, मंत्री और अफसरों के संक्रमित होने से नहीं हो सकी बैठक। आज बैठक होनी थी जिसमें ये हल निकलना था कि परीक्षाएँ कब होंगी। मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक मई को सात बज के चौंतीस मिनट की रिपोर्ट है, जस्ट कुछ मिनट पहले की है। उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कहा था कि परीक्षाओं के संबंध में मई के पहले सप्ताह में बैठक करके निर्णय लिया जाएगा। इसी बीच माध्यमिक शिक्षा के अफसर व मंत्री तक संक्रमण की गिरफ्त में आ गए। ऐसे में बैठक अभी नहीं हो रही है। मैं आपको स्पष्ट बता रहा हूँ, इसके पहले मैंने आपको डिटेल्स बताई थी कि बैठक होने वाली है मई के पहले सप्ताह में। आज बैठक होनी थी, नहीं हो पाई। कोरोना संक्रमण के निरंतर बढ़ने की वजह से यूपी बोर्ड की हाईस्कूल व इंटरमीडिएट 2021 की परीक्षा के संबंध में अभी तक कोई निर्णय नहीं हुआ है। जिस तरह के हालात हैं उनमें अभी किसी भी तरह का कार्यक्रम घोषित करने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि उप मुख्यमंत्री समेत विभागीय बड़े अफसर संक्रमण की चपेट में हैं और साथ ही माध्यमिक कॉलेजों की ऑनलाइन पढ़ाई तक बंद है। इस माह परीक्षा कार्यक्रम घोषित नहीं होगा। संकेत है कि हालात में सुधार होने पर इस संबंध में निर्णय लिया जाएगा। यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ पहले त्रिस्तरीय ग्राम पंचायत चुनाव, फिर कोरोना संक्रमण की वजह से स्थगित चल रही हैं। शासन ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं के लिए दो बार परीक्षा कार्यक्रम जारी किया था। पहली बार परीक्षा 24 अप्रैल से, दूसरी बार 8 मई से होनी प्रस्तावित थी। हाईकोर्ट के आदेश पर पंचायत चुनाव की तारीखें घोषित होने के बाद दूसरी बार कोविड नाइन्टीन का प्रकोप बढ़ने से परीक्षाओं को स्थगित किया गया। विस्तार से भी हम पढ़कर आपको सुना रहे हैं। उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने अप्रैल के माह में कहा था कि परीक्षाओं के संबंध में मई के पहले सप्ताह में बैठक करके निर्णय लिया जाएगा। इसी बीच माध्यमिक शिक्षा के अफसर व मंत्री तक संक्रमण की गिरफ्त में आ गए। ऐसे में अभी बैठक नहीं हो रही है। कहा जा रहा है कि हालात सुधरने पर मुख्यमंत्री इस संबंध में फैसला लेंगे। परीक्षाएँ अब जून के अंत या फिर जुलाई में ही संभावित हैं। बता दें कि सीबीएसई व आईसीएसई बोर्ड भी परीक्षाएँ स्थगित कर चुका है। सीबीएसई ने तो हाईस्कूल की परीक्षा रद्द भी कर दी है और इंटर की परीक्षाएँ जून में उसके संबंध में निर्णय होगा। परीक्षार्थी सीबीएसई की तर्ज पर यूपी बोर्ड से निर्णय की उम्मीद लगाए थे, लेकिन दोनों का परीक्षा ढांचा अलग होने से एक जैसे निर्णय की उम्मीद नहीं है। ये बात भी आप कान खोलकर सुन लीजिए। एक लाइन दैनिक जागरण के उस पर न्यूज़ में लिखी हुई है कि दोनों का परीक्षा ढांचा अलग होने से एक जैसे निर्णय की उम्मीद नहीं है, बल्कि यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ देर से ही सही होने की उम्मीद है। तो ये दैनिक जागरण पे अभी जस्ट अभी की खबर प्रकाशित है। हमने यूपी बोर्ड से संबंधित जो भी अब तक अब तक खबरें आपको बताई हैं वो किसी न किसी समाचार एजेंसी से ही बताई है और सही खबरें बताई हैं। यूट्यूब पे बहुत लोग फर्जीवाड़ा चला रहे हैं, बिना सिर पैर की खबरें आपको बता रहे हैं, लेकिन नहीं, हम आपको सही और सटीक बताने की कोशिश कर रहे हैं। हम आपको यूपी बोर्ड से संबंधित खबरें देते आए हैं, देते रहेंगे। Stay tuned the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।